नमस्कार, मैं अमृता तोमर आपके साथ, आप देख रहे हैं news1today. कांग्रेस सांसद धीरज प्रसाद साहू से जुड़ी एक डिस्टिलरी यूनिट से 300 करोड़ से ज्यादा नकदी बरामद होने के बाद कानपुर के कारोबारी piyush jain का मामला चर्चे में है। दो साल पहले रेड मारने वाले विभाग ने पीयूष को चार करोड़ का पेनाल्टी नोटिस थमाया था। इतना ही नहीं, आयकर विभाग भी जुर्माना लगाने की तैयारी में है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज प्रसाद साहू के ठिकानों पर आयकर विभाग ने तीन सौ इक्यावन करोड़ का कैश बरामद किया। इस छापेमार कार्रवाई के बाद यूपी के कानपुर में इत्र कारोबारी piyush jain का मामला भी चर्चे में आ गया है। ठीक दो साल पहले जीएसटी इंटेलिजेंस महानिदेशालय ने piyush jain के ठिकाने पर एक साथ छापा मारा था और एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए कैश, तेईस किलो सोना और अन्य बहुमूल्य चीजें बरामद की थी। इस मामले में कारोबारी बुरी तरह से फंस गया है। कैश और जेवर वापस मिलना तो दूर, जांच एजेंसी दुगना यानी चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की पेनाल्टी का नोटिस भी थमा चुकी है। इतना ही नहीं, इनकम टैक्स भी जल्द बड़ी पेनाल्टी लगाएगा। बता दें कि डीजीजीआई की अहमदाबाद शाखा ने दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में कानपुर और कन्नौज में piyush jain के ठिकानों में एक सौ छियानवे पॉइंट पाँच करोड़ रुपए नकदी, तेईस किलो सोना और छह सौ किलो चंदन का तेल बरामद किया था। इस मामले में एजेंसी की तरफ से कानपुर कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की गई। हाईकोर्ट के आदेश पर पीयूष को सितंबर दो हज़ार बाईस में जमानत मिल चुकी है। मई दो हज़ार तेईस में डीजीजीआई ने अपनी जांच पूरी कर ली थी और piyush jain पर चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की पेनाल्टी लगाई है। साथ ही इस मामले में ग्यारह अन्य लोगों को आरोपी बनाकर नोटिस जारी कर दिया है। इस मामले में एजेंसी की तरफ से एक लाख साठ हजार पेज की चार्जशीट कोर्ट में दाखिल की गई है। जब्त हुए एक सौ सत्तानवे जानकारी के मुताबिक piyush jain के ठिकाने से gst vibhag ने एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए कैश बरामद किया था। इस पर जैन ने स्वयं आकलन कर सत्तावन करोड़ रुपए जीएसटी सरकारी खाते में जमा कर दिए थे। कोर्ट में piyush jain की तरफ से पक्ष रखा गया कि उनके आकलन के अनुसार सत्तावन करोड़ रुपए की टैक्स चोरी की गई है, जो उन्होंने सरकार खाते में जमा कर दी है। लेकिन gst vibhag ने अपनी जांच पूरी करके piyush jain पर चार सौ करोड़ रुपए की पेनाल्टी लगा दी। डीजीजीआई ने बाकी बचे हुए 140 करोड़ रुपए की भारत के राष्ट्रपति के नाम एक एफडी कराकर उसमें जमा करा दिया था। इसी के साथ 23 किलो जब्त किए गए सोने की कीमत लगभग 11 करोड़ रुपए आंकी गई है। ये सोना अभी भी gst vibhag के पास है। इस पर कस्टम विभाग ने 7 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है। 30 लाख रुपए piyush jain पर, जबकि 30 लाख उनकी कंपनी ओडाकेम इंडस्ट्री पर लगाया गया है। इस कंपनी में piyush jain पार्टनर हैं। साथ ही piyush jain को इस सोने पर 4.38 करोड़ रुपए की कस्टम ड्यूटी चुकानी, चुकानी होगी। piyush jain के यहाँ से जो पैसा और सोना जब्त किया गया था उसमें से कुछ भी उन्हें वापस नहीं मिला। वहीं gst vibhag ने चार सौ संतानवे करोड़ रुपए की पेनाल्टी नोटिस भी थमा दी है। इतना ही नहीं, इनकम टैक्स विभाग अलग से आय से ज्यादा स्रोत पर टैक्स ना देने के मामले में piyush jain की जांच कर रहा है। IT ने फिलहाल अभी टैक्स लायबिलिटी का आकलन नहीं किया है। आशंका जताई जा रही है कि इनकम टैक्स द्वारा भी सैकड़ों करोड़ को टैक्स लायबिलिटी piyush jain पर लगाई जा सकती है। और आगे की अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें news1today।